अस्सलाम वालेकुम। मैथमेटिक्स फर्स्ट ईयर का chapter no 6 चल रहा है हमारा, sequences & series. तो 6.1 हम सॉल्व कर रहे हैं स्टूडेंट्स। तो 6.1 में हमारे पास है कि find the indicated terms in the following sequence. उसमें फर्स्ट टर्म हमारे पास 2, 6, 11 और 17 दी गिवन है और हमने कौन सी फाइंड करनी है, 7 टर्म हमने फाइंड करनी है स्टूडेंट्स। तो इसमें देखें फर्स्ट टर्म तो हमारे पास है 2। अगर इसका हम बना लें ऐसे देखें इनका, पहले तो हमें गेस होना चाहिए कि इसको देखते हैं कि कैसे इसमें से क्या क्या वैल्यू ऐड करके बनाए। देखें 2 में कितने ऐड किए हुए हैं, 4, फिर 6 में कितने ऐड किए 11 आया वो 5, ऐसे ही फिर 11 में कितने ऐड किए हुए हैं ये 6, ऐसे ही हम ये ऐड करने। तो हमने इसको लिख के किया, देखिए 2 में कितने ऐड किए थे बना ये 4 ऐड किए तो 6 बना, 6 में फिर कितने ऐड किए कि ये 11 बना 5, फिर 11 में कितने ऐड किए 6। तो यहाँ से हमें ये आइडिया हो रहा है कि हर बार पहले से कितना नंबर ज़्यादा ऐड हो रहा है, 1 1। तो 17 में कितने ऐड होंगे हमारे पास 7, 24, 24 में कितने फिर ऐड होंगे 8, फिर 32 बनेगा, फिर 32 में कितने ऐड होंगे 9, तो रिक्वायर्ड आंसर क्या बनेगा 41। फिर हम इसको इस तरह से भी हम सॉल्व कर सकते हैं कि हमारे पास फर्स्ट टर्म थी 2, हमने 2 में कितने नंबर ऐड किए, कितने कौन सा नंबर ऐड किया था 4, तो क्या आंसर बना है 6। ऐसे फिर हमने इसको जो आंसर आया वो लिख लिया और उसमें हमने ऐड किया है 5, तो 6 5 प्लस 5 कितने हो गए 11। ऐसे ही स्टूडेंट्स में 11 में कितने ऐड किए हमने 6, तो क्या बन गया हमारे पास 17। ऐसे ही 17 में कितने ऐड किए फिर हमने 7 ऐड किए, कितने बन गए स्टूडेंट्स हमारे पास 24। फिर 24 में हमने कितने ऐड किए, यानी हर बार देखें एक एक नंबर ज़्यादा ऐड हो रहा है। फिर 32 में कितने ऐड किए तो क्या आंसर आया हमारे पास ये 41। तो ये आप देखें इसमें से हमारे पास वैल्यूज़ कितनी ऐड हो रही है, पहले 4, एक एक नंबर पहले से हम आंसर में ज़्यादा ऐड करते जा रहे हैं स्टूडेंट्स। तो इसी का हम नेक्स्ट पार्ट देखते हैं स्टूडेंट्स। नेक्स्ट पार्ट में हमारे पास जो क्वेश्चन है उसमें सीरीज़ हमारे पास दी है 1, 3, 12 और 16 और फाइंड हमने करना है 16। तो इसके लिए हमें फर्स्ट ऑफ ऑल जो चाहिए वो हम ये देखेंगे कि इसमें हमारे पास देखें जी, इसमें फर्स्ट टर्म हमारे पास क्या है हमारे पास स्टूडेंट्स, वो हमारे पास 1 है। इसके बाद जो सेकंड टर्म हमारे पास है वो हमारे पास थ्री है, तो थ्री किस तरह से बन रही है हमारे पास स्टूडेंट्स ये देखना होगा कि फर्स्ट टर्म तो हमारे पास वन ही थी, लेकिन सेकंड टर्म कैसे बनी थ्री, जब इसको वन को हमने किससे मल्टीप्लाई किया था, थ्री से। ऐसे फिर ये जो थर्ड टर्म ट्वेल्व कैसे बनी कि ये जो आंसर आ रहा है इसको किससे मल्टीप्लाई करें, फोर से। फिर सिक्सटी कैसे बनेगा, ये ये कौन सी टर्म बन रही है, फोर, यानी कि वन टू थ्री फोर, तो ट्वेल्व लेंगे, ट्वेल्व को हम किससे मल्टीप्लाई करेंगे, फाइव से, ट्वेल्व फोर द सिक्सटी। इसी तरह से स्टूडेंट्स हमारे पास हमने फिफ्थ टर्म लेंगे। अब फिफ्थ टर्म में देखें पहले थ्री आ रहा था, फिर फोर से मल्टीप्लाई हो रहा था, फिर फाइव, यानी कंसेक्टिव एक नंबर ज़्यादा करी जा रहा है। अब जो सिक्सटी है उसको किससे मल्टीप्लाई करेंगे, एक नंबर पहले से ज़्यादा, सिक्सटी से, तो क्या बनेगा, सिक्स ज़ीरो सिक्स सिक्स ज़ा थ्री सिक्सटी। ऐसे ही जब सिक्स टर्म लेंगे तो थ्री सिक्सटी को स्टूडेंट किससे मल्टीप्लाई करेंगे, इसको हम सेवन सेवन से मल्टीप्लाई करेंगे, तो इस तरह से हमारे पास क्या बनेगा, टू फाइव और टू ज़ीरो। तो स्टूडेंट इस तरह से हमारे पास जो सिक्स टर्म का आंसर है वो हमारे पास क्या आ गया, टू फाइव और टू ज़ीरो। ऐसे ही फिर हमने नेक्स्ट पार्ट देखते हैं, थ्री थर्ड पार्ट में, उसमें भी हम देखते हैं कि हमारे पास जो वैल्यू है वो किस तरह से बन रही है। अब एक चीज़ तो पहले देखें देखें कि हमारे पास पहली जो टर्म है वो वन था, उसमें अगली टर्म में कितना आंसर आ रहा है थ्री, न्यूमिनेटर की बात हम करें, फिर फाइव, फिर सेवन। इसका मतलब न्यूमिनेटर में कितने वैल्यूज़ ऐड हो रही हैं, टू टू वैल्यूज़ ऐड हो रही हैं, कंसेक्ट उनका डिफरेंस टू टू का आ रहा है। बट डिनोमिनेटर यहाँ पे वन है, टू है, और वो हर बार दो दो वैल्यूज़ मल्टीपल में आ रही हैं। तो पहले एक फर्स्ट वैल्यू हम इसकी बनाते हैं, तो हमारे पास जो फर्स्ट टर्म बनी है वो हमारे पास थी वन। ऐसे ही जब सेकंड टर्म बनी है तो इसके आंसर में हमने कितने नंबर ऐड किए हैं, टू, और नीचे हमने किससे मल्टीप्लाई किया है, टू से, तो क्या बन गया है, थ्री बाई टू। देखें सेकंड टर्म बन रही है। ऐसे ही जब थर्ड टर्म देखेंगे तो थ्री जो न्यूमिनेटर आ रहा था उसमें कितने नंबर हमने कहा था ऐड हो रहे हैं हमारे पास, हर बार टू टू नंबर ऐड हो रहे हैं। फिर जो था डिनोमिनेटर हमारे पास, जैसे ये टू था, टू हमने राइट कर लिया। अब हर बार टू से ही मल्टीप्लाई करते हैं, देखें तो क्या बन गया, थ्री प्लस टू फाइव, और टू टू दा कितने बन गए, फोर। इसी तरह से स्टूडेंट्स हम देखते हैं नेक्स्ट हमारे पास जब फोर टर्म आएगी तो उसमें फाइव में कितने ऐड हो रहे हैं, ये जो फाइव आ रहा था उसमें कितने ऐड हो रहे हैं, टू। इसी तरह से डिनोमिनेटर में फोर है तो हर बार हम किससे मल्टीप्लाई करें, टू से, तो क्या बन गया हमारे पास, सेवन बाय एट। अब ऐसे ही हमारे पास फाइव आ रहा है, अब उसमें से कितने ऐड हो रहे हैं हमारे पास, टू, और ये जो एट है आंसर, इसको फिर हम डबल कर रहे हैं, कितना बनेगा स्टूडेंट्स, नाइन ओवर सिक्सटीन। अभी तो हम फाइव तक पहुँचे हैं। अब हमने फिर सिक्स में ऐसे ही नाइन में क्या ऐड करना है हमने, टू, और फिर सिक्सटीन को किससे मल्टीप्लाई करना है, टू से, तो कितना बनेगा, अलेवन ओवर थर्टी टू। इसी तरह से ला हमने सेवन टर्म निकालनी है स्टूडेंट्स, तो सेवन टर्म के लिए हमारे पास क्या आंसर आएगा जी, इसमें देखें जो इलेवन था स्टूडेंट, फिर उसमें हमने कितने ऐड करने हैं, टू, और फिर डिनोमिनेटर में जो आंसर था ये थर्टी टू, कितने से मल्टीप्लाई करना है इसको, टू से, कितने आएंगे, थर्टीन ओवर सिक्सटी फोर। इस तरह से जो हमारे पास आंसर बन रहा है सेवन टर्म का, वो हमारे पास स्टूडेंट्स आ रहा है थर्टीन ओवर सिक्सटी फोर। अब इसी का जो हमारे पास फोर्थ पार्ट स्टूडेंट्स आ रहा है, उसमें देखें कि इसमें ऑड और इवन टर्म्स बन रही हैं। अब ये जो ऑड टर्म्स बन रही हैं हमारे पास और इवन टर्म्स, इसका हमने देखना पड़ेगा कि ये किस तरह से सॉल्व करें। अब ये जो फर्स्ट टर्म है ऑड वाली टर्म्स बनती है, इसको हम क्या कहते हैं हमारे पास वन, ठीक हो गया। अब ऐसे ही हमारे पास जो सेकंड टर्म बन रही है वो हमारे पास क्या आ रही है, वन। लेकिन देखें जो वन के बाद फिर थर्ड बन रही है, थर्ड के बाद जो फिफ्थ बनी है वो सारी माइनस में है। इसका मीनिंग ये है कि जब हमने थर्ड टर्म निकालनी है तो उसमें से कितने माइनस किए हुए स्टूडेंट्स, माइनस के फोर। तो इस तरह से हमारे पास जो आंसर क्या आ रहा है, माइनस के थ्री। लेकिन जब हमने फोर इवन वाली टर्म्स निकालने हैं, वन से जा रहे हैं फाइव पे, तो वन में कितने ऐड किए हुए उसमें से देखें, वो फाइव ऐड किए, फोर ऐड करके क्या बन रहा है, फाइव। इसी तरह से जब हम देखें वन से हम गए थे फर्स्ट टर्म से थर्ड पे, थर्ड से फिफ्थ पे, तो यही वाला जो आंसर है उसमें क्या करने हैं, माइनस के फोर, तो क्या बन गए, माइनस के सेवन। ऐसे फिर हमने फाइव से जब नेक्स्ट जाना है सिक्स टर्म पे, सिक्स टर्म पे, तो स्टूडेंट्स जो आंसर था फाइव प्लस उसमें फोर ऐड करनी है तो क्या बनेगा, नाइन। अब ऐसी ही हमने सेवन टर्म निकालनी है, देखें ऑड है, one three five seven odd होते हैं। जो पहला आंसर था ऑड का टर्म का माइनस सेवन, उसमें माइनस फोर करना है तो क्या आएगा, माइनस के अलेवन। ऐसे ही अगर एट टर्म करेंगे तो यहाँ पे ये इवन टर्म्स है, जैसे टू फोर सिक्स एट, तो इसमें फोर ऐड करने हैं तो आंसर क्या बनेगा, थर्टीन। तो हमने एट, एट टर्म का आंसर निकालना था। चेक करते हैं इसको हमने कैसे किया है स्टूडेंट। अब बन रही है ये फर्स्ट थर्ड फिफ्थ, ये सारी कौन सी बन रही है हमारे पास ऑड वाली माइनस पे। तो उसका मतलब पहले गेस किया वन, अगली ऑड कैसे बनी माइनस, फिर फोर माइनस फोर करके, फिर माइनस फोर करके, माइनस फोर करके। और जो two four six eight terms हैं वो कैसे बन रही हैं हर बार प्लस फोर करके, इसलिए एट कैसे आया, थर्टीन आ गया।
ऐसे स्टूडेंट्स हमारे पास इसका फिफ्थ पार्ट है हमारे पास, ये भी कुछ जैसे पहले था वो सेम वैसे ही है हमारे पास, वन माइनस थ्री और स्टूडेंट माइनस फाइव, और हमने इसमें से क्या फाइंड करना है, ए एट इसमें से फाइंड करना है इसमें से। अब इसमें भी सेम ऐसे ही है, तो इसको भी ऐसे ही स्टूडेंट देखते हैं इसको। अब देखें इनमें से जाएं भी, ये देखें और कितने हो रहे हैं, ये प्लस के फोर, ये सारी और टर्म्स आ रही हैं, कितने ऐड हो रहे हैं प्लस फोर। ऐसे ही फिर क्या होगा प्लस फोर, और इनमें से जब जा रहे हैं माइनस थ्री से तो क्या होगा माइनस के फोर ऐड हो गए, माइनस के फोर, ऐसे ही फिर माइनस के फोर। तो हम पैटर्न बनाते हैं। फर्स्ट टर्म हमारे पास क्या बनी है वन, ऐसे ही सेकंड टर्म क्या गिवन है हमारे पास स्टूडेंट्स माइनस के थ्री। ऐसे ही फिर जो थर्ड टर्म गिवन है वो हमारे पास फाइव कैसे बनेगी, जब इस वाली जो टर्म है वन में कितने ऐड करेंगे फोर, तो क्या आ जाएगा फाइव। ऐसे ही फोर टर्म कैसे बनेगी, इसमें कितने ऐड कर लेंगे माइनस के फोर, तो क्या बनेंगे माइनस के सेवन। ये फाइव कैसे बन रही है, फाइव प्लस फोर क्या बन रहा है नाइन। ए सिक्स माइनस सेवन और माइनस के फोर क्या आएंगे माइनस के इलेवन आएंगे। देखिए सिक्स तक तो हम पहुंच गए। अब देखें इसमें जब सिक्स तक पहुंच गए हैं तो इसका मतलब हमने जब लेना है सेवन टर्म और टर्म्स हैं, देखा सारी और टर्म्स कैसे बननी है, जैसे इसी को फिर हमने वैसे राइट कर लिया नाइन और इसमें फोर ऐड कर रहे हैं तो क्या बना है थर्टीन। इसी तरह से स्टूडेंट्स फिर जब ए एट टर्म बनेगी यही वैल्यूज़ राइट कर लेंगे माइनस के इलेवन और इसमें से क्या ऐड करें माइनस के फोर, तो कितने बनेंगे माइनस के फिफ्टीन। तो ये हमारे पास क्या होगा इसका आंसर होगा। क्वेश्चन नंबर फिफ्टीन में है कि नेक्स्ट टू टर्म्स हमने फाइंड करनी है, तो वेरी इजी है। देखें इसमें, अब इसमें देखते हैं कि हमारे पास क्या वैल्यू आ रही है। फर्स्ट टर्म क्या आ रही है सेवन, उसके बाद क्या आ रहा है नाइन, फिर ट्वेल्व। इसका मतलब सेवन से जब नाइन पे जाएंगे तो कितना ऐड हुआ टू, नाइन से ट्वेल्व पे गए तो कितने ऐड हुए उसमें थ्री, जब ट्वेल्व से सिक्सटीन पे गए हैं तो कितना बना फोर। इसका मतलब क्या आ रहा है सब में से two two one one number पहले से ज़्यादा ऐड हो रहा है। फिर सिक्सटीन से जब फाइव एक एक नंबर कंसेक्यूटिव नंबर पहले से ज़्यादा हो रहा है तो इसका मतलब ट्वेंटी वन बनेगा, ट्वेंटी वन में फिक्स करेंगे नहीं तो आठ क्या होगा ट्वेंटी सेवन। ये तो था डायरेक्ट मेथड, लेकिन जब हमने एग्जाम में शॉर्ट क्वेश्चन करना है तो हमने उसको इसको प्रॉपर सॉल्व करना है। ये तो कोई भी आप एप्टीट्यूड टेस्ट में इसको ले सकते हैं आंसर इस मेथड से। फर्स्ट टर्म क्या आ रही है हमारे पास स्टूडेंट्स वन आ रही है। ऐसे ही जब सेकंड टर्म लेंगे तो हम क्या करेंगे सेवन में कितने नंबर हमने कहा था ऐड करेंगे वो टू, तो क्या आंसर आ जाएगा नाइन। इसी तरह से जब थर्ड टर्म लेंगे इसमें नाइन तो पहले से एक नंबर ज़्यादा ऐड करेंगे कितना आ जाएगा ट्वेल्व।
इसी तरह से स्टूडेंट्स ए फोर में ट्वेल्व में आंसर पहले से देखें, ये सारे पहले से एक एक नंबर हम ज़्यादा ऐड कर रहे हैं, ये तो कितना बन गया हमारे पास ये सिक्सटीन। इसी को मेथड को कंटिन्यू रखना है। सिक्सटीन जो आंसर आ रहा है उसमें कितने ऐड करेंगे, फाइव, तो कितने बनेंगे स्टूडेंट्स ये ट्वेंटी वन। ऐसे ही नेक्स्ट ट्वेंटी वन में फिर हम कितने ऐड करेंगे, सिक्स, तो क्या बनेंगे ट्वेंटी सेवन। इसका मतलब नेक्स्ट कौन कौन सी टर्म बनी, twenty one and twenty seven are two next terms, ठीक है जी, ऑफ द गिवन सीक्वेंस। ऐसे ही नेक्स्ट देखिए, अब इसमें से जो वैल्यूज़ आ रही है, वन के बाद क्या आ रहा है, फिर थ्री, थ्री के बाद स्टूडेंट्स क्या आ रहा है हमारे पास, वो हमारे पास सेवन आ रहा है। अब देखिए जब हमारे पास वन था तो वन से हम किस में जा रहे हैं, इसमें थ्री में, तो कितना ऐड हुआ टू। अब थ्री में किस में जाएंगे, सेवन में, तो कितना बनेगा। तो अगर ऐसे निकाल प्रॉब्लम आ रहा है तो हम ऐसे भी निकाल सकते हैं स्टूडेंट, लाजमी नहीं है ये गैस करना। देखें थ्री माइनस वन क्या आएगा हमारे पास टू, सेवन माइनस थ्री कितना आएगा हमारे पास फोर, फिफ्टीन माइनस सेवन कितना आएगा हमारे पास एट, ऐसे थर्टी वन माइनस फिफ्टीन क्या आएगा सिक्सटीन। तो इससे हमें आइडिया हो जाएगा कि हम कर क्या रहे हैं इसमें, देखें ठीक है, तो हमें इसमें डिफरेंस पता चल जाएगा। वन से थ्री पे जाएंगे तो इसका मतलब क्या हुआ, टू ऐड किया, थ्री से फोर में गए तो हमारे पास क्या हुआ, इस मतलब फोर हमने ऐड किया हुआ है। ऐसे फिर हमने नेक्स्ट एट ऐड किया, फिर सिक्सटीन ऐड किया। तो ये तो था शॉर्टकट अगर निकालने का। जैसे थर्टी वन में कितने ऐड करेंगे, थर्टी टू, तो क्या आएगा सिक्सटी थ्री। अब मल्टीपल्स आ रहे हैं, देखिए टू का मल्टीपल क्या आएगा फोर, फोर का टेबल डबल क्या आएगा एट, एट का डबल क्या आ रहा है सिक्सटीन, यानी कि डबल करते जा रहे हैं पहले नंबर को। तो इसी को फॉलो करेंगे। फर्स्ट टर्म क्या आ रही है वन, सेकंड कैसे बना था हमारे पास स्टूडेंट्स कि हमने सेकंड को किस तरह से हमने सॉल्व किया था, कितने ऐड किए थे, इसी आंसर में हमने दो ऐड किए थे तो क्या बन गया था थ्री। जब थर्ड वर्ड टर्म में हमने किया था तो इसी आंसर को हमने राइट कर लिया था और टू का डबल किया था तो कितना आ गया हमारे पास सेवन। इसी को फॉलो करेंगे स्टूडेंट्स, ए फाइव जो आंसर था, अब इस बार फोर का डबल कितना आएगा एट, ठीक है जी। अब ए फाइव आएगा तो पहले वाला तो आंसर वही और एट का डबल वो कितना आएगा सिक्सटीन, तो क्या बनेगा थर्टी वन। तो इसे में गैस हो गया। अब क्या करना है, जो आंसर है वो और फिर ये जो नंबर आ रहा था पहले सिक्सटी वन सिक्सटीन, इसका डबल क्या आएगा थर्टी टू, तो कितने आ जाएंगे स्टूडेंट्स हमारे पास ये थर्टी थ्री। इसी तरह से ये सेवन कैसे आएगा, सिक्सटी थ्री में हमने थर्टी टू का डबल कितना आएगा सिक्सटी फोर, तो क्या आंसर आएगा हमारे पास फोर थ्री सेवन और सिक्स सिक्स ट्वेल्व। तो इसका मतलब क्या टर्म्स बनी हमारे पास sixty three one twenty seven are next two terms of given sequence. इसी तरह से हम थर्ड पार्ट पे पहुंच गए स्टूडेंट इस तरह से। अब इसमें थोड़ा सा प्रॉब्लम है कि इसको सेकंड, अब देखें बहुत डिफरेंट सी वैल्यूज़ आ रही है इसमें। तो फर्स्ट टर्म तो हमारे पास स्टूडेंट्स है इसमें माइनस के वन। अब जो सेकंड है वो इसका मतलब है वो कैसे बन रही है हमारे पास, इसका मीनिंग यही है कि हमारे पास जो वैल्यूज़ बन रही है वो किससे मल्टीप्लाई किया है, टू से। देखिए माइनस वन को जब मल्टीप्लाई किया है टू से, यानी कि अगर माइनस वन का हमने कर दिया तो वो तो माइनस में बनेगा, लेकिन इसका मतलब है कि यहाँ पे हमने नेगेटिव वैल्यू नहीं ली हुई, इस पर कौन सी वैल्यू ली हुई है, पॉजिटिव, तब भी तो इसका आंसर ऐसा बन रहा है। तो हमने इसको पहले तो इसको रेज करेंगे। अब इस तरह से क्या आ गया हमारे पास, इस तरह से स्टूडेंट्स ये आ गया जी हमारे पास टू। लेकिन अगर इसी को फॉलो करें, अब मैं टू तो राइट कर लूँ, यहाँ पे अगर मैं लिख लेता टू की पावर ज़ीरो, किसी भी नंबर की पावर ज़ीरो वो तो वन ही आना था। अब मैं इसको टू, अब देखें इसको पहले माइनस वन राइट किया था, फिर वन राइट किया। अब इसका मीनिंग है कि हमने अगली बार कितनी वैल्यूज़ लेनी है, फिर यहाँ पे दो दो ऐड करके, और यहाँ पे थ्री को किससे मल्टीप्लाई करेंगे, फोर के साथ। तो टू का डबल क्या आएगा हमारे पास स्टूडेंट्स, टू का डबल, टू की पावर टू, इसका मतलब तो क्या बना थ्री इंटू फोर, तो वो क्या आंसर बनेगा हमारे पास स्टूडेंट्स, ये ट्वेल्व बनेगा। अच्छा, अब जब ए फोर लेंगे तो इसका मीनिंग क्या आएगा, देखें पहले में माइनस वन वन दो दो नंबर ऐड हो रहे हैं, तो थ्री के बाद कौन सा फिर और नंबर बनेगा, फाइव। अब टू की पावर टू ली थी, इस बार हम क्या ले लेंगे इसको थ्री, तो क्या बनेगा एट एट फाइव दा कितने बन गए फोर्टी। अब पैटर्न गैस हो गया। ऐसे ही फिर जब हम ए फाइव लेना है, देखें पहले माइनस वन लिया, फिर वन, फिर थ्री, फिर फाइव, दो दो नंबर ऐड होते जा रहे हैं। तो फाइव में दो नंबर ऐड हो गए तो क्या बनेगा सेवन, फिर टू की पावर कितनी आएगी, थ्री के बाद कितना बनेगा फोर, ये भी स्टूडेंट फिर सेवन, टू की पावर फोर सिक्सटीन बनेगा। सिक्सटीन को जब हम मल्टीप्लाई करेंगे सेवन से तो क्या बनेगा डबल वन टू। ऐसे ही फिर हमने ए सिक्स निकालना है, देखिए सेवन लिया था, दो ऐड करेंगे कितना आएगा नाइन, टू की पावर फाइव, तो कितना बनेगा ये नाइन, टू की पावर टू थर्टी टू। इस तरह से क्या आंसर बनेगा हमारे पास स्टूडेंट्स, ये फोर्टी बनेगा। नाइन टू द थर्टी टू और नाइन टू द एटीन, और फिर नाइन थ्री ट्वेंटी सेवन और वन कितने होंगे टू ट्वेंटी एट। तो ये नेक्स्ट टर्म्स जो बनी है हमारे पास वो कौन कौन सी बनी है हमारे पास, डबल वन टू और double eight are the next two terms of ठीक है जी, गिवन सीक्वेंस। तो थोड़ा सा टेक्निकल है, इसको देखिएगा, प्रैक्टिस अच्छे से कीजिएगा। अब देखें फिर ये तो हमने पहले भी किया हुआ है, वन में देखें कितने ऐड किए हमने, प्लस फोर तो तब बना, और टर्म्स फिर वन में फिर हमने कितने ऐड किए, प्लस फोर, ठीक है। फिर ऐसे हम क्या करेंगे, प्लस फोर, इधर से हमने कितने किस में ऐड की, माइनस फोर, सेकंड और फोर्थ में फिर कितना क्या किया, माइनस फोर, इस तरह से फिर क्या बनेगा, माइनस फोर, एक प्लस। और टर्म्स में क्या करेंगे हम, इसमें प्लस फोर और इवन टर्म्स में क्या क्या करते जाएंगे, माइनस फोर। तो इसी को हम माइंड में रखते हुए सॉल्व करेंगे। तो फर्स्ट टर्म जो बनी है हमारे पास वो है वन। ऐसे ही स्टूडेंट्स जब सेकंड टर्म लेंगे तो वो हमारे पास क्या आ रही है, माइनस के थ्री। लेकिन जब हम थर्ड टर्म लेंगे तो क्या आएगा, वन में अगर हम क्या करेंगे प्लस फोर तो क्या बनेगा, फाइव। ऐसे ही फिर इवन टर्म की बारी आ गई, उसमें कैसे नेक्स्ट वैल्यू बन रही है माइनस सेवन, उसमें कितने ऐड कर रहे हैं माइनस के फोर तो माइनस के सेवन आ गए। ऐसे ही स्टूडेंट अब और टर्म्स बनी है, और कैसे बन रही थी, जो भी आंसर आ रहा है उसमें फिर फोर ऐड करें तो क्या बन रहा है नाइन। ऐसे सिक्स में कैसे बनेगा, माइनस सेवन और माइनस के फोर बने माइनस के इलेवन। देखें कोई प्रॉब्लम तो नहीं आ रही इस पर, देखें ऑड में सब में फोर ऐड और इवन टर्म्स में फोर माइनस, यानी कि अब इसमें से जो बन रहा है हमारे पास ए सेवन, इसका मीनिंग क्या बना है हमारे पास नाइन प्लस फोर क्या बनेगा थर्टीन, और ए एट में क्या बना माइनस के वन और माइनस के फोर, यानी ऑड वाले में प्लस फोर इवन और इवन टर्म्स में माइनस के फोर, तो कितने आ गए स्टूडेंट्स माइनस के फिफ्टीन। तो इस तरह से हमारे पास कौन कौन सी दो टर्म्स हमने निकाली हैं एंड पे स्टूडेंट्स, एक थर्टीन और एक माइनस के fifteen. Thirteen minus fifteen are the next two terms of the given sequence. Students की प्रैक्टिस करें अच्छे से और कमेंट्स लाजमी करें। Thank you.